कि हम लोग RS Aggarwal का Class-9 का एक्सरसाइज 8 का क्वेश्चन नंबर 20 सॉल्व करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 20 में क्या क्या रहा है पहले इसको समझने की कोशिश कीजिए। If sides of a triangle are produced in order, if sides of a triangle are produced in order, order का मतलब कि अगर आपने AB को आगे बढ़ाया है तो फिर BC को आगे बढ़ाओगे, फिर BC को आगे बढ़ाया है तो CO को आगे बढ़ाओगे, ये ऑर्डर होता है। माने इस तरह से आप आगे बढ़ाओ, A से B की तरफ अगर आगे बढ़ाए प्रोड्यूस किए तो फिर B से C के तरफ आगे बढ़ाओ, फिर अगर B से C के तरफ आगे बढ़ाए तो C से D के तरफ आगे, C से A के तरफ आगे बढ़ाओ। अगर ऐसा बढ़ाते हो, अगर आप ऐसा करते हो तो क्या होगा? Prove that the sum of exterior angle so formed is equal to 4 right angles. तो इस तरह से जो एक्सटीरियर एंगल बना, क्या ये एक एक्सटीरियर एंगल है? ये वाला,
Yes sir.
क्या ये एक एक्सटीरियर एंगल है?
Yes sir.
और ये भी एक एक्सटीरियर एंगल है, यहां भी।
Yes sir.
तो इनका सम जो होगा ना वो 4 राइट एंगल के बराबर होगा। मतलब अगर हम इसको मान लेते हैं x, इसको मान लेते हैं y, इसको मान लेते हैं z, बाहर वाले को, तो we have to proof क्या है, we have to proof क्या है बताओ? angle, हाँ,
Angle X Y Z plus angle X plus angle Y plus angle Z is equal to 360.
Four right angle मतलब 4 इंटू 90 डिग्री, तो अपने आप वो 360 डिग्री हो जाएगा। क्लियर है ना?
Yes sir.
तो चलिए, केवल इसी में नहीं, एक और है ना बड़ी बात बता देते हैं, याद रहेगा। केवल इसी में नहीं, चाहे कोई भी पॉलीगन हो, कितना भी बड़ा पॉलीगन हो, क्वाड्रिलेटरल हो, पेंटागोन हो, हेक्सागोन हो, कुछ भी हो। चलो मान लो हम हेक्सागोन ले लेते हैं, इसमें भी अगर ऑर्डर में आप साइड बढ़ाओगे ना, जैसे इसी ऑर्डर में आप बढ़ाओ, जैसे ये बढ़ाए, फिर आप क्या करो इसको बढ़ा दो, फिर क्या करो आप इसको बढ़ा दो, फिर क्या करो आप इसको बढ़ा दो, ऑर्डर में बढ़ाना है, इसको बढ़ा दो, फिर इसको बढ़ा दो, तो इससे जो एंगल बनेगा, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ये एंगल और ये एंगल कंप्लीट हो गया।
Yes sir.
तो इसको जोड़ोगे तो 360 डिग्री होगा, चाहे ये हेक्सागोन हो, चाहे हेप्टागोन हो, चाहे ऑक्टागोन हो, कुछ भी हो। आप कहोगे सर ऐसा कैसे आपको पता चल जा रहा है? तो एक कॉमन सेंस से हम उत्तर देने का कोशिश करेंगे, जो ऑब्जर्वेशन है उसको समझने का कोशिश करिएगा। ऑब्जर्वेशन ये है कि किसी एक पॉइंट पे अपना उंगली को रख लो, किसी भी एक्सटीरियर एंगल पे, यहाँ पे उंगली को रख लो, यहाँ पे हम उंगली रख लिया अपना। तुम सोचो ध्यान से कि क्या तुम पूरी तरह से इस तरह से घूम के पूरी तरह से इसी पे आए हो कि नहीं आए हो?
ऐसे गए, फिर यहाँ से इसी लाइन पे, इसी लाइन से बढ़े हो आगे, इसी गए, फिर इसी लाइन से बढ़े हो आगे, इस पे गए, फिर इसी लाइन से बढ़े हो आगे, इस पे गए, फिर इसी लाइन से बढ़े हो आगे, इस पे गए, फिर इसी लाइन से बढ़े हो, उसी पे आ गए कि नहीं? मतलब पूरी तरह से एक पॉइंट पे घूम गए हो कि नहीं? तुम घूम गए हो,
Yes sir, complete.
तो एक पूरा कंप्लीट रोटेशन कर रहे हो, कोई भी छोड़ नहीं रहे हो। यहां से घूमे, फिर यहीं से घूमे हो एक्चुअली, तुम देखो यहां से अगर घूमे हो तो, फिर इसी से घूमे हो तुम यहां से, फिर यहां पे जब आए हो तो इसी लाइन से घूमे हो, फिर इसी से घूमे हो, फिर इसी को आगे बढ़ा के इसी से घूमे हो, वापस जहां थे वहां पे आए हो तुम। तो पूरा अगर कंप्लीट रोटेशन हो गया तो 360 डिग्री होगा। ऐसा चाहे क्वाड्रिलेटरल हो, चाहे ट्रायंगल हो, चाहे कुछ भी हो। समझ गए बात को?
Yes sir.
तो ये आपका एक नंबर के क्वेश्चंस में आ जाते हैं, कंपटीशंस वगैरह में भी इसको ध्यान में रखिएगा कि अगर कोई भी पॉलीगन हो उसमें एक्सटीरियर एंगल का सम अगर साइड को order में बढ़ाया गया एक क्रम में, एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज, अगर order में बढ़ाया गया तो उनके एक्सटीरियर एंगल का सम 360 डिग्री होता है, क्योंकि पूरी तरह से हम घूम जाते हैं, पूरी तरह से घूम जाते हैं। अब यहाँ पे ट्रायंगल में है तो इसको भी हम ऐसे भी प्रूफ कर सकते हैं। एक तो प्रूफ हमारा हो ही गया कि हम लिख देंगे कि अ कंप्लीट रोटेशन if, ऐसे लिखेंगे आंसर को, if you produce side in order wise and sum of exterior angle will be या will make be complete rotation, a full complete rotation, that is 360 degree. एक तो ये उत्तर हो गया। दूसरा उत्तर क्या होगा कि एक काम करो आप, ये जो एक्सटीरियर इसको क्या कर लो, इसको 1 मान लो, इसको 2 मान लो और इसको 3 मान लो। क्या हम अगर बोलेंगे कि अगर हमको ये प्रूफ करना है मान के चलो, तो हम क्या करते हैं ना कि लेफ्ट हैंड साइड को लेके आगे बढ़ जाते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड को आगे लेके बढ़ेंगे तो इसका मतलब x plus y plus z हमको 360 प्रूफ करना है। क्या हम लोग एंगल x को क्या लिख सकते हैं? क्या एंगल x को हम 2 और 3 का जोड़ लिख सकते हैं? बोलो, एक्सटीरियर एंगल है ना, तो 2 और 3 का जोड़ लिख सकते हैं। और अगर y को लिखना चाहे तब y को अंदर आओ, अंदर आओगे तो तुरंत वाला नहीं लेंगे, दूर वाला, तो 1 और 3 का जोड़ लिख सकते हैं।
Yes sir.
फिर अगर इस एंगल को देखो z को, तो ये बाहर वाला है, तो अंदर आओगे तो दूर वाला 1 और 2 के जोड़ के बराबर होगा।
Yes sir.
तो अब जरा देखो तो एंगल 1, एंगल 2, एंगल 3, क्या दो दो बार आया? Angle 1 plus angle 2 plus angle 3 लगातार लिख दिए 1 2 3, फिर एगो 1 2 3 बाकी है, तो जरा बताओ कि 1 2 3 को जोड़ोगे तो 180 डिग्री होगा कि नहीं होगा? 1 2 3 एक ट्रायंगल के तीनों इंटरनल एंगल का सम था, तो ये भी 180 है, ये भी 180, तो हो गया ना 360 डिग्री।
Yes sir.
तो यहां पे हम क्या लिख देंगे, यूजिंग कौन सा property, exterior angle property, using exterior angle property. और यहां पे हम लिख देंगे क्या, sum of angles of triangle, क्योंकि हमने ये 1 2 3 को 180 लिखा है, 1 2 3 को 180 लिखा है। प्रिंट कर लीजिए, समझ में आ गया होगा ना।